नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे पशुओं में, गाय में या भैंस में ब्लैक क्वार्टर बिक्यू। प्रचलित नाम कृष्ण जंघा, लंगड़िया, एक डंग, एक टंगा, जहरवाद है। मुख्य रूप से यह रोग लंगड़ी बीमारी के नाम से प्रसिद्ध है। यह गौ जाति में प्रायः गायों, भैंस में ज़्यादा होता है। यह कभी-कभी होने वाला छिटपुट अथवा महामारी प्रकृति वाला जीवाणु जनित रोग है। इसमें साधारण ज्वर तथा तेज ज्वर, मांसल भाग का दर्द युक्त सूजन एवं लंगड़ापन प्रमुख लक्षण हैं। युवावस्था पशुओं को ज़्यादा प्रभावित करती है। लक्षण है इसका तेज ज्वर 105 से 107 डिग्री फ़ारेनहाइट तक, सुस्ती तथा बैठे रहना रहने की प्रवृत्ति, रीढ़ अथवा गर्दन अथवा दोनों जगह में झुकाव के साथ पशु खड़ा रहता है। बाद में पशु बैठ जाता है अथवा सोया रहता है। शरीर में किसी भी मांसल भाग में दर्द युक्त गर्म सूजन पाए जाते हैं। पैर, पीठ तथा नितंब पर इस प्रकार के सूजन ज़्यादा देखा जाता है। बाद में यह सूजन ठंडा तथा दर्दहीन होकर सड़ जाता है, जिससे दबाने पर कुछ कुछ कुचकुचाहट की कड़कड़ाहट की आवाज़ आती है, मानो पुराना कागज़ को हथेलियों के
दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। वीडियो को आगे देखते रहें। धन्यवाद।
Penicillin, sulphonamide, tetracycline group के एंटीबायोटिक्स का सपोर्टिव औषधि के साथ उपयोग करें। बीमारी की तीव्रता तथा पशुओं की स्थिति के अनुसार लाभकारी है। सूजन वाला भाग पर सेक लगाएं, गरम रेत डालकर सेक लगाएं। सूजन वाले भाग में चीरा लगाकर दो प्रतिशत हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोपेरोक्साइड तथा पोटेशियम बाइपरमैंगनेट से ड्रेसिंग भी लाभकारी है।
रोकथाम एवं बचाव, पशुओं को साल में एक बार वैक्सीनेशन ज़रूर कराएँ, टीकाकरण, पशुशाला को साफ रखें, समय समय पर टीका लगाएँ, बीमारी से ग्रसित पशुओं को अलग रखें। होमियोपैथिक इलाज इसका है लकवा का एकदम प्रमाणित और सात दिन में लकवा ठीक हो जाता है। पक्षघात, सल्फर प्लस कास्टिकम डलकामारा का combination तथा दूसरे में सल दूसरा जो है विधि उपयोग कर सकते हैं सल्फर, कॉस्टिक और रसटक्स, किसी एक combination को चुनना होता है। बीमारी के कारण का अनुमान किया जाना चाहिए। वर्षा का मौसम था, बीमार पड़े पड़ने से पहले पशु गाय कई दिनों तक भींग गई थी। दोस्तों, बीमार पड़ने के बाद केस को स्थिति को परखने की, जैसे केस पुराना है, ज़्यादा दिनों से गाय बीमार है, अनुमान लगाना पड़ता है। और बीमारी के उत्पत्ति दर्द का अनुमान करके रसटक्स को चुना गया या लंबे वक्त का अनुमान करके कास्टिक्स का तीनों दवा को एक एक डोज देना होता है और इससे ज़बरदस्त फ़ायदा होता है और सात दिन में जो है होमियोपैथिक इलाज के द्वारा ये रोग ठीक हो जाती है। Thank you, धन्यवाद।
अगर आपका रोग शुरुआती स्टेज में है तो आप गिलोय और नीम के पत्ते को अच्छे से बॉयल कर लें और गाय को उसका पानी पिलाएँ। ये रोग में कम से कम फिफ्टी परसेंट बैक्टीरिया जो वायरस है उससे गाय को गिलोय का रस और नीम के पत्ते का वो काफ़ी इफ़ेक्टिव है और गायों को लंबे टाइम तक बचाने में कारगर साबित हुआ है। तो आप गिलोय और नीम के पत्ते का चाहे तो पत्ता या गिलोय का डंगी सहित गायों को खिला दें, और नहीं अगर हो सके तो आप क्या करें कि गिलोय को टुकड़ा में काट लें और कुट्टी में या जो भी हरा चारा है उसके साथ मिक्स करके गायों को डेली खिलाएँ। ऐसे अगर डेली आप गायों को खिलाते हैं इसको मिक्स करके तो आपकी गाय ऐसे भी कभी बीमार पड़ेगी नहीं। सप्ताह में कम से कम एक दिन गिलोय, एक दिन आंवला का पत्ता, एक दिन नीम।